Hello guys and welcome back to channel. आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम बात करेंगे इसी TVS Raider bike की। बात करते हैं इस बाइक के फ्रंट के व्यू की, तो इसमें जो इंटीग्रेटेड डीआरएल लैंप है वो लाइट के लिए मिलते हैं सामने के फ्रंट की साइड में, और टीवीएस की ब्रांडिंग है वो मिलती है, और आगे यहाँ पर डिस्क ब्रेक है वो दिया जाता है। फ्रंट का जो टायर है वो 1870 इंच का जो टायर है वो आता है और 270 mm की जो डिस्क प्लेट है इसमें लगी रहती है। बात करते हैं इस बाइक की दूसरी प्रोफाइल की, तो इसमें हेलोजन जो इंडिकेटर्स है वो मिलते हैं और साथ में साथ में टीवीएस का जो लोगो है वो मिलता है और Intelii go की जो इसमें ब्रांडिंग मिलती है। इंजन पर है वो टीवीएस की ब्रांडिंग मिलती है और साथ में साथ दूसरी साइड में यहाँ पर रेडर है वो लिखा गया है। कुछ पीछे का साइलेंसर ऐसा दिखता है और रिफ्लेक्टर है वो पीछे की साइड में इस बाइक में मिलते हैं। कुछ ऐसा मिलता है इसका ब्रेक लाइट पीछे की आप देख सकते हैं। कुछ वी शेप में इस बाइक का डिजाइन है वो आता है, इसको थोड़ा और स्पोर्टी बनाने के लिए। सिल्वर कलर में इसका जो ग्रैब हैंडल है वो मिलता है पीछे की साइड में। और ये जो आप चाबी होल की होल देख रहे हैं ये इसकी डिग्गी ओपन करने के लिए इसमें यूज में लिया जाता है। और पीछे भी कुछ कुछ इंडिकेटर है वो हेलोजन वाले मिलते हैं और रिफ्लेक्टर है वो मिलता है। बात करते हैं इस बाइक की दूसरी प्रोफाइल की, तो आप देख सकते हैं इसमें फुटरेस्ट है उसकी जगह दी गई है और साथ ही साथ टीवीएस की ब्रांडिंग मिलती है, रेडर की ब्रांडिंग मिलती है और टीवीएस का जो लोगो है वो लगा हुआ है। इस बाइक को थोड़ा सा स्पोर्टी बनाने के लिए इस फ्यूल टैंक पर कावल पे है वो थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है और उसके बाद में टीवीएस की ब्रांडिंग है वो करी गई है। और इस बाइक में एडिशनल फीचर वो कंपनी ने ये दिया कि अगर आपको चार्जर पोर्ट चाहिए, यूएसबी पोर्ट चाहिए, तो आप ये जो जगह देख रही हैं इसमें अपना यूएसबी पोर्ट वो लगवा सकते हैं और अपने मोबाइल को चार्ज कर सकते हैं। इसी कुछ ज़्यादा कंफर्ट बनाने के लिए इस, इसकी जो सीट है 125 सीसी में सबसे ज़्यादा चौड़ी सीट इसी बाइक में आती है, जैसा कि आप देख सकते हैं। बात करते हैं इस बाइक के हैंडल पर कंट्रोलिंग की, तो आप इस पे देख सकते हैं कि इसमें जो इको मोड और पावर मोड है उसकी जो ब्रांडिंग है वो मिलती है, जिससे ये बाइक आप इको मोड पे भी चला सकते हैं और पावर मोड है उस पर भी चला सकते हैं। और साथ ही साथ में इसमें नीचे सेल्फ स्टार्ट का बटन आता है और दूसरी साइड में यहाँ पर पासिंग का बटन मिलता है और हाई बीम लो बीम के कुछ कंट्रोल मिलते हैं। उसके साथ ही साथ इंडिकेटर, टर्निंग इंडिकेटर, उसके जो कुछ कंट्रोल यहाँ पर मिलते हैं और नीचे इस बाइक का हॉर्न मिलता है। तो ऐसा कुछ है इस बाइक का हॉर्न। तो इसमें कुछ ऐसा आता है, इसका जो डिजिटल मीटर जो सेवन इंच का टीएफटी डिस्प्ले के साथ में आता है। इसमें आप गियर शिफ्टर है वो देख सकते हैं कि कौन से गियर में बाइक चल रही है। उसके साथ ही साथ इसमें एक चीज़ और दिखाई जाती है कि कितना किलोमीटर ये बाइक है वो रेंज निकाल देगी फ्यूल फुल कराने पे, या कितना फ्यूल इसके अंदर है और उससे ये कितनी रेंज निकाल देगी वो इस बाइक में दिखाया जाता है। साथ ही साथ में इसमें क्लॉक भी आता है और आरपीएम मीटर है वो भी डिजिटल आता है। और साथ ही साथ बात करते हैं इस बाइक के की होल की, तो आप देख सकते हैं इसमें जो की है वो थोड़ा गाड़ी की तरह दी गई है, थोड़े और स्टाइलिश और इन्हेंस करके बनाई गई है और हैंडल पर वो टीवीएस की ब्रांडिंग है वो भी मिलती है। और कुछ ऐसा दिखता है इस बाइक का फ्यूल टैंक।
बाइक में 124.9 सीसी का जो इंजन है वो आता है, वन सिलेंडर थ्री वॉल्व और फोर स्ट्रोक के साथ में आता है। एयर कूल्ड टेक्नोलॉजी के साथ में ये इंजन आता है। बात करते हैं इस इंजन की पावर की, तो इसमें 11.2 न्यूटन मीटर का टॉर्क देता है जो 6000 आरपीएम पर प्रोड्यूस करता है और वो 11.2 बीएचपी का पावर प्रोड्यूस करता है 7000 आरपीएम। बात करते हैं इस बाइक के कंफर्ट की, तो इसमें कंफर्ट के लिए सामने 30 एमएम के जो टेलीस्कोप सस्पेंशन है वो दिए जाते हैं। अगर पीछे जो कंफर्ट की बात करी जाए तो इसमें मोनोसॉक्स है वो फाइव स्टेप एडजस्टमेंट के साथ में जो पीछे की तरफ आते हैं। ओवरऑल इस बाइक के बारे में बात करें तो इसमें और मॉडर्न हेडलाइट है वो इस बाइक में सामने की तरफ आती है। साथ ही साथ ये Intelii go जो आइडल स्टार्ट स्टॉप जो सिस्टम होता है उसके साथ में काम करती है। जब आपकी इंजन एक टेम्परेचर पर चला जाता है उसके बाद में आपकी बाइक को जब आप रोकते हैं तो ऑटोमेटिकली बंद हो जाती है और जैसे आप थ्रोटल को घुमाते हैं तो बाइक वो दोबारा स्टार्ट हो जाती है। अभी तक ऐसा सिस्टम आता था कि जब आप क्लच लेंगे तो बाइक स्टार्ट होगी, लेकिन अभी टीवीएस ने थोड़ा सा चेंज करा है और जब थ्रोटल को आप घुमाते हैं तो उसके बाद में बाइक का दोबारा से स्टार्ट हो जाती है। अभी बात करते हैं इस बाइक में कुछ सेफ्टी फीचर्स की, तो सामने इसमें जो डिस्क ब्रेक है वो दिया जाता है, पीछे ड्रम ब्रेक है वो मिलता है और इसके साथ ही साथ में इसमें टीएफटी डिस्प्ले दी जाती है जो कलर डिस्प्ले आती है फाइव इंच की। चूंकि ये बाइक 125 सीसी में ही आती है तो लोग इसका एवरेज को भी थोड़ा ध्यान में रखते हैं, तो इसका जो फ्यूल टैंक है वो 10 लीटर के आता है और उसके साथ ही साथ तकरीबन 55 टू 60 kmpl का एवरेज ये बाइक दे देती है। इस बाइक को स्पोर्टी बनाने का पूरा काम टीवीएस के द्वारा करा गया है, लेकिन एक चीज इसमें और ध्यान रखी गई है इसकी स्पीड को मेंटेन करने के लिए। चूंकि ये बाइक 60 की जो स्पीड है वो तकरीबन 6 सेकंड में पकड़ लेती है, तो इसका जो कर्व वेट है वो 123 केजी ही रखा गया है। अभी हम सुनाते हैं आपको बाइक का कुछ साउंड। अभी जैसे ही इस बाइक को पावर मोड से इको मोड में शिफ्ट करते हैं तो ये बाइक है, इसका जो इंजन का साउंड है वो थोड़ा सा चेंज हो जाता है। अभी हम आपको दिखाएंगे इसकी कुछ टॉप स्पीड की तो जो लिमिट होती है उसको दिखाने की कोशिश करेंगे और 60 तक ये बाइक कितनी देर में जाती है उसको दिखाने की भी कोशिश करेंगे। तो बाइक का जो पिकअप है वो थोड़ा सा औसम है। 125 सीसी कोई भी कैटेगरी की बाइक इस बाइक को टक्कर नहीं दे सकती है। अभी हम दो सवारी बैठे हैं इसलिए बाइक इतनी कम गई है, लेकिन सिंगल सवारी में बाइक तकरीबन 107 108 जो किलोमीटर पर आवर की स्पीड वो पकड़ लेती है। अभी हम करने जा रहे हैं एक ड्रैग रेस एफजी के साथ में जो 150 सीसी बाइक का, देखते हैं इस बाइक का पिकअप कैसा है।
तो अभी आपको करना कुछ नहीं है, चैनल पर बने रहिए, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और ऐसे ही नए नए वीडियो देखने के लिए नोटिफिकेशन बेल है उसको भी ऑन कर दें।